So hello everyone, welcome back to my YouTube channel set time bound goal. ये वीडियो उन बच्चों के लिए डेडिकेटेड है जो Class 10th में है या फिर 10th पास आउट करके 11th में पढ़ रहे हैं और अपने लाइफ स्टाइल से बोर हो चुके हैं। उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें 11th में करना क्या चाहिए, because there are a lot of options. अगर आप पेरेंट्स हैं तो भी वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आपके लिए एक करियर पाथ बताना चाहता हूं और मुझे लगता है कि अगर आपका बच्चा Class 10th में है या तुम Class 10th में हो तो इन कॉलेज के एग्जाम्स को तुम्हें देना चाहिए, क्योंकि एक यही एक ऐसा उपाय है, एक यही एक रास्ता है कि तुम मिडिल क्लास फैमिली के होने के बावजूद भी तुम बिना पैसों के अपने ड्रीम को पूरा कर सकते हो। और ये बात मैं कोई हवा हवाई नहीं कर रहा हूँ। ऐसी फैमिली जो इन बात से अवेयर हैं, इन सारे सु-, सुविधाओं का उपभोग कर रही हैं, वह इन सारे सर्विसेज को ले रही हैं, बस तुम्हें नहीं पता है क्योंकि तुम अवेयर ही नहीं हो। या फिर अगर आप किसी बच्चे के पेरेंट्स हैं तो कान खोल के मेरे वीडियो को 10 मिनट दीजिए और आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा कि आप अपने बच्चे के लिए और बेहतर क्या कर सकते हैं, खासकर मिडिल क्लास फैमिली के बच्चों के लिए। हाँ, जो अपर क्लास के हैं उनको तो टेंशन ही नहीं होता और उन्हें ऑलरेडी सब पता होता है, बट हम जैसे फैमिली के लोगों को, हम, अ, जैसे फैमिली के पेरेंट्स को कुछ भी नहीं पता होता है और इनके बच्चे भी वही होते हैं, इन्हें भी कुछ नहीं पता होता है। ये लोग भी बस दिन भर इधर उधर फ़ोन में टिक टिक करते हैं। और भी चीज़ें होती हैं, करियर ऑप्शंस और भी बहुत सारे हैं, कभी ये लोग सर्च भी नहीं करते हैं। बट अगर तुम इस वीडियो पर गलती से आ गए हो ना तो स्किप मत करना, जरूर देखना। देखो, जैसे ही बच्चा 10th पास आउट करता है या अगर 10th बोर्ड में है तो बहुत सारे पेरेंट्स सोचते हैं कि 11th 12th करा देंगे, बहुत सारे, अ, अ, पेरेंट्स सोचते हैं डिप्लोमा में एडमिशन करा देंगे, बहुत सारे पेरेंट्स सोचते हैं कोटा भेज देंगे। तो देखो, अगर तुम साइंस स्ट्रीम से जाना चाहते हो तो कोटा एक बहुत ही वो रहता है कि चलो भाई कोटा भेज देते हैं बच्चे को, आई I T की तैयारी करा लेते हैं। लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स सोचते हैं नहीं, यहीं से 11th 12th कराते हैं। तो मैं तुम्हें कुछ रास्ते बताता हूँ। पहला बात, डिप्लोमा आप करा सकते हो, कोई मसला नहीं है। अगर आप आई I T की तैयारी के लिए भेजना चाहते हो कोटा तो this is the right time, definitely आपको भेज देना चाहिए, क्योंकि फाउंडेशन वाला ही बच्चा हमेशा फाउंडेशन वाला ही बच्चा आई I T में बढ़िया रैंक लेके आता है, ठीक है। टारगेट वाले तो कभी-कभी आई I T में जाते हैं, ठीक है, सत्य बात है, सही बता रहा हूँ। मैं खुद कोटा से, अ, कोटा में मैंने रहा हूँ, पढ़ा हूँ, रेजोनेंस से ही मैंने पढ़ाई करी है, तो मैंने इस चीज़ को बहुत करीब से देखा है। और दूसरा ऑप्शन ये है कि बहुत कम पैसे में सर कैसे अपने बच्चे को, अ, डॉक्टर, इंजीनियर या फिर, अ, अ, वकील कैसे बनाएं, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। मैं तुम्हें कुछ ऑप्शंस देता हूँ। देखो, कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, बिहार से भी बच्चे, बिहार तक से बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं। मतलब जो फैमिली अवेयर है ना, वो इन सुविधाओं का उपभोग कर रही है। बी एच यू, बहुत दूर दूर के बच्चे यहाँ पढ़ने जाते हैं, छोटे छोटे बच्चे क्लास सिक्स में, क्लास नाइन्थ में, क्लास 11th में जाते हैं, ठीक है। jamia मिलिया इस्लामिया <clears throat> जिसमें से AMU और बी एच यू बहुत ज़्यादा फेमस है। अब होता क्या है कि आपका बच्चा अगर 10th में है तो आपको क्या करना होगा, आप अपने अकॉर्डिंग इनमें से किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आपको डिप्लोमा कराना है तो AMU और jamia में डिप्लोमा का भी फॉर्म आता है, और अगर आपको इलेवन ट्वेल्थ कराना है तो AMU 11 12th के लिए आप यहाँ पर फॉर्म भरिए। अगर आपको टेंशन हो रहा होगा कि अरे मेरा बच्चा छोटा है कैसे रहेगा, तो उसकी चिंता ना करो, यहाँ पे हॉस्टल बहुत अच्छे हैं, ठीक है, आराम से रह लेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, घर से तो बेटर ही इन्वायरमेंट में रहेगा। अगर आप middle lower middle class family से हो तो पक्का बात है कि वो बेटर इन्वायरमेंट में रहेगा। और एक बात और, ये जो भी आई आई टीज़ होते हैं, एन आई टीज़ होते हैं या इंडिया की टॉप इंस्टीट्यूट्स होते हैं, वहाँ पे बच्चे इतने टैलेंटेड कैसे होते हैं, वो इतने टॉप पे क्यों है, रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि वहाँ का माहौल वैसा है, वहाँ पे एक एक बच्चा चुन के जाता है, चाहे वो प्रोफेसर हो या स्टूडेंट हो, सारे के सारे बहुत ही टॉप लेवल के होते हैं। अगर कोई भी घर है वो कितना बढ़िया है इस बात से नहीं डिपेंड करता है कि वहाँ वो उसका कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बात होती है कि उस घर में किस तरीके के लोग रह रहे हैं। जितने हाई लेवल के लोग होंगे घर उतना बढ़िया ऑटोमेटिक होगा। तो इसकी टेंशन तुम्हें नहीं लेनी देनी लेनी है। मैं तुम्हें एक बात जरूर बताऊंगा, अगर आप 10th में हैं या 10th पास आउट करके 11th में आ गए हैं, आप चाहते हैं कि आप कहीं बाहर जाके पढ़ें, वो भी बहुत कम पैसे में, जीरो पैसे में पढ़ें, तो मैं आपको बताता हूँ ये सारे colleges Aligarh Muslim university, BHU and Jamia, इनके फॉर्म्स आ चुके हैं, आपको एक बार भरना चाहिए। अब कई लोग को लग रहा होगा अरे यार यहाँ पे सबका नहीं होता है, सिर्फ यहाँ के एम्प्लॉयज़ लोगों का होता है। जैसे मैं बचपन में मुझे पता था कि एक सी एच एस नाम का भी फॉर्म आता है जिसे भरना चाहिए, और लेकिन लोगों ने बोल दिया नहीं नहीं वहाँ तो 80% कोटा एम्प्लॉयज़ का है, ठीक है। लोगों ने बोला 100 नंबर का पेपर होता है, उसमें से कम से कम 90 नंबर चाहिए तब तुम्हारा सिलेक्शन होगा। ये बहुत गलत मिथ था। अरे 70 नंबर पे सिलेक्शन होता है, 65 नंबर पे सिलेक्शन होता है, सिर्फ 50% कोटा एम्प्लॉयज़ का रहता है, ठीक है। और उसमें से भी जो बढ़िया हाई लेवल के, अब यार जो प्रोफेसर है हाई लेवल का है, वो अपने बच्चों को यहाँ पढ़ने के बजाय बहुत मतलब कहीं और भेजता है, इससे भी बढ़िया जगह पे पढ़ने के लिए भेजता है। तो यार तुम इतना टेंशन काहे ले रहे हो, ठीक है। अब मैं तुम्हें बात बताता हूँ कि तुम्हें इन सारे यूनिवर्सिटीज को चूज क्या क्यों करना चाहिए। पहली चीज़, यहाँ पे जितने भी टीचर्स हैं सारे के सारे वेल क्वालिफाइड होते हैं, ऐसे ही नहीं आगे होते हैं, ठीक है। और वैसे भी टीचर पढ़ाए या ना पढ़ाए उसके अलावा भी तुम्हें बहुत सारी चीज़ें अच्छी मिलती हैं। एक तो बेस्ट एटमॉस्फेयर है, कभी भी अच्छे घूम के आओ, एटमॉस्फेयर एक बार जाके देखो, तुम्हें समझ में आ जाएगा। हम घर पे रखते, घर पे मैं अब भी गाँव जाता हूँ, जब अपने गाँव में जाता हूँ अपने दोस्तों को देखता हूँ तो पता चलता है कोई अभी भी S S C M T S की तैयारी कर रहा है और कोई अभी भी S S C C G L की तैयारी कर रहा है। उन्होंने उससे ऊपर कभी देखा ही नहीं। मैं भी अगर गांव में ही रहा होता तो मैं भी इससे ऊपर नहीं देखता, मुझे भी नहीं पता होता कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग क्या होती है, ये गूगल और माइक्रोसॉफ्ट में प्लेसमेंट कैसे लेते हैं, या फिर इंटेल क्या होता है, या एक क्वालकॉम में प्लेसमेंट कैसे होता है, या एक इंडियन इंजीनियर-, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज कैसे बना जाता है, है ना, पीएसयूज में जॉब कैसे लिया जाता है, अगर फॉरेन एमएस करने जाना हो तो एमएस करने के लिए क्या प्रोसेस होता है, मैं एमएस कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। हमारे मन में तो यही होता है कि अरे यार ये सिर्फ अमीर के बच्चे ही कर सकते हैं, अमीर लोग ही कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम्हारे पास पैसा नहीं है इसलिए तुम नहीं कर पा रहे हो, ये बात पूरी तरीके से सही नहीं है। तुम इसके बारे में रिसर्च नहीं कर रहे हो, तुम्हारे पास नॉलेज नहीं है, इसकी वजह से तुम नहीं कर पा रहे हो। मेन रीजन पैसा ना होना नहीं है, मेन रीजन नॉलेज ना होना है। तो आपके पेरेंट्स को नॉलेज नहीं है, आपके बड़े भाई बहनों को नॉलेज नहीं है, वो आपको गाइड नहीं कर पा रहे हैं, इस वजह से आप नहीं जा पा रहे हो। सोच ना, इंसान की जो सोच होती है भाई, ये बहुत मायने रखती है। आपकी सोच आपको राजा बनाएगी या आप एक नॉर्मल इंसान की जिंदगी जियोगे, ये आपके सोच पे ही डिपेंड करेगा। अरे मैंने बहुत ऐसे अपने लोग, अपने जूनियर्स को, अपने सीनियर्स को देखा है जो आज फॉरेन में जाके एमएस कर रहे हैं, मिडिल क्लास फैमिली के लोग थे। हमारे यहाँ के लोग एसएससी एमटीएस में घिसते हैं, चार साल पाँच साल घिसते हैं, जिसमें से दो चार होते हैं, बाकी वैसे ही कह देते हैं अरे नौकरी नहीं मिल रही है, गवर्नमेंट नौकरी ही नहीं दे रही है। अरे यार कहाँ से देगी, थोड़ा अपनी भी अकल चलाओ, इससे ऊपर भी उठो। जिस स्कूल में पियोन बनने के लिए आप घिसते हो, पता चलता है कि एक एमएस किया हुआ आदमी या किसी हायर स्टडीज का आदमी डायरेक्टली रिक्रूट होके वहां का प्रिंसिपल बन जाता है। <laughs> एक एग्जांपल से तुम्हें समझा रहा हूं, ऐसा होता है। अरे भाई थोड़ा ऊपर उठो, है ना, आप मतलब ऑफिसर रैंक के लिए सोचो ना यार, तुम नीचे के लिए ही सोचते हो, ठीक है। थोड़ा सा अभी भी मैं जाता हूँ यूपी, पता चला यूपीपी की कोई तैयारी कर रहा है, कोई एसएससी के लिए घिस रहा है, तुम ऑफिसर रैंक के लिए क्यों नहीं सोच रहे हो यार? तुम थोड़ा ऊपर बढ़ के सोचो ना। उन्हें लगता है हमारा फाउंडेशन वीक है, अरे तुमने फाउंडेशन वीक कर रखा है तो वीक है। टेंथ में घर पे वही वही गांव वाला एटमॉस्फेयर रहा है ना, इलेवन ट्वेल्थ जिस स्कूल में आए ना तो टीचर को बहुत अच्छा आइडिया था ना तुम्हें था, और तुमने वहां से उस कुएं से बाहर निकलने की कोशिश ही नहीं करी, कुएं के मेढक बन के रह गए। थोड़ा सा बाहर निकलो, एटमॉस्फेयर देखो। सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी की तैयारी ही एकमात्र ऑप्शन नहीं है। लाखों लोग कमा रहे हैं, करोड़ों में पैकेज लग रहे हैं यहाँ सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के, बहुत एमबीए करके मतलब सत्रह सत्रह लाख, अट्ठारह अट्ठारह लाख की एवरेज प्लेसमेंट देने वाली यहाँ पे कॉलेजेस हैं। आईआईएम में एक बार चले जाओ, जिंदगी संभल जाएगी। और उसके लिए ऐसा नहीं कि तुम्हें पैसा देना है, पैसे तुम बैंक से लेके चले जाओ। लेकिन मैं जिन कॉलेजों के बारे में बात कर रहा हूँ, पहले तुम्हारा फर्स्ट स्टेप यही है कि तुम अपने घर से निकलो, अपने घर से निकलो। उसके लिए तुम इन सारे कॉलेजों में फॉर्म भरो, AMU, Jamia, CHS, और इसकी तैयारी स्टार्ट करो। अब यहाँ पे तुम्हें आने के लिए बहुत पैसा नहीं चाहिए, यहाँ पे तुम्हें एक तो बेस्ट एटमॉस्फेयर मिलेगा, अपने ड्रीम को कंप्लीट करने के सारे संसाधन मिल जाएंगे तुम्हें। जो किताब चाहिए वो यहाँ की लाइब्रेरीज में उपलब्ध हैं, जैसे प्रोफेसर चाहिए यहाँ पे तुम्हें मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे free wifi, free internet, free computer, सारा कुछ है, तुम्हें जो ढूंढना है ढूंढो, ठीक है। अगर तुम कभी बीमार पड़ रहे हो तो ऐसा नहीं है कि घर वाले, घर वालों को बहुत परेशान होने की जरूरत है। यहाँ पे हाँ, जैसे मैं AMU में हूँ, यहाँ पे JNMC हम जाते हैं, फ्री में इलाज होता है। इंडिया मतलब टॉप 10 में यहाँ का मेडिकल आता है, मतलब यहाँ का मेडिकल टॉप 10 में है। बेस्ट डॉक्टर हमें देखते हैं, बेस्ट मेडिकल फैसिलिटीज यहाँ पे दी जाती है। यहाँ का सोशल एटमॉस्फेयर बहुत ही शानदार है, चाहे तुम BHU की बात कर लो या AMU की बात कर लो। फीस नाम मात्र का है, 8000 एक साल का, इससे ज्यादा तुम अपने स्कूल में देते हो, मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं। वो भी जो तुम फीस देते हो ना, उससे कहीं ज्यादा स्कॉलरशिप के तौर पे आता है। और यहाँ के फैकल्टीज बहुत अच्छे हैं। अब मैं तुम्हें कुछ रास्ता बताता हूँ कि अगर मान लो तुम 12th में हो और तुम्हें इंजीनियर बनना है तो तुम क्या-क्या ऑप्शंस चूज कर सकते हो। पहला कि तुम इन, इनके फॉर्म्स भरो, यहाँ पर आ जाओ और यहाँ पर 11th की Preparation फिर स्टार्ट करो। और 11th के साथ ही यहाँ पे बहुत सारी कोचिंगें हैं, मेरी खुद की भी है, तो इनके साथ तुम क्या करो, 11th के साथ ही IIT JEE की Preparation स्टार्ट कर दो। दिन में अपने क्लास करो, स्कूल के क्लास करो, और शाम में अपने कोचिंग में जाओ और वहां से फाउंडेशन की तैयारी करो। अब जैसे अगर तुम CHS में हो तो वहां पे एक L1 है, JRF है, ठीक है, JRF tutorial, मतलब बहुत सारे कोचिंग्स हैं। L1 वाले तो 100% फीस माफ कर देते हैं कि नहीं हम, क्योंकि वहां का डायरेक्ट, वहां के जो डायरेक्टर हैं CHS से पढ़े हुए हैं, तो 50% या 100%, I don't have much idea, but almost fees माफ कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वहीं के बच्चे हैं। तो यहाँ पे भी ऐसा ही है, ठीक है। तो तुम ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हो ज्वाइन करो, 11 से ही IIT JEE की Preparation करो, नीट से ही IIT JEE की Preparation करो, और तुम 2 साल बाद एग्जाम तो क्वालिफाई कर लो। IIT में सिलेक्शन हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो उसका भी उपाय है। क्योंकि अगर तुम AMU में पढ़ रहे हो, suppose that if you are, uh, studying in AMU, तो पहला फायदा क्या है, इंटरनल कोटा मिल जाता है। इंटरनल कोटा मतलब क्या होता है, यहाँ का ग्रेजुएशन में 50% सीट्स जो हैं इंटरनल के लिए रिजर्व है। मतलब अगर तुम यहाँ पे 11th पढ़ रहे हो तो अगर तुमको यहाँ से बीटेक करना हुआ या बीएससी करना हुआ तो 50% सीट तो यहीं के बच्चों के लिए है, तो तुम्हारे कम मार्क्स पे भी सिलेक्शन हो जाएंगे। <coughs> ये बात तुम्हें कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं बताऊंगा क्योंकि मैं तुम्हारा भाई हूं। मैं चाहता हूं कि हर एक बच्चा आए AMU, Jamia और BHU जैसे यूनिवर्सिटीज में पढ़े। क्योंकि क्या है ना कि देखो, एक बार तुम 11th में घुस गए ना भाई, तुम 11th में घुस गए, तुमने मैथ्स लिया तो तुम इंजीनियर बन के ही निकलोगे, है ना, क्योंकि यहाँ इंटरनल कोटा है, तुमने अच्छे अच्छे धीरे धीरे भी पढ़ाई करी तो भी सेलेक्ट हो जाओगे। अगर तुमने मेडिकल, अगर, अगर तुमने बायो लिया है तो तुम मेडिकल के लिए जा सकते हो, क्योंकि यहाँ के जेएनएमसी में भी तुम्हारा रिजर्वेशन है। बाकी लोगों को अगर 650 नंबर लेके आना पड़ रहा है नीट में, तो इंटरनल बच्चे 625 नंबर में ही एमबीबीएस की सीट पा जा रहे हैं, क्योंकि इंटरनल होने का फायदा है। तो तुम भी फायदा उठाओ ना यार, अगर गवर्नमेंट फायदा दे रही है तो तुम क्यों नहीं उठा रहे हो, तुम पीछे क्यों हो? क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स को तुमको पता ही नहीं है। मैं बता रहा हूं, जानो, लेकिन तुम्हारे मन में अब होगा कि भैया यहाँ पे तो सिर्फ तेज बच्चों का ही सिलेक्शन होता होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम फॉर्म भरो, किताब आती है, मेहनत करो, तुम्हारे लिए हमने ऐप बनवाया है, ऐप डाउनलोड करो, वहां पे सारी किताबें हमने डाल रखी हैं, उसे पढ़ो, हमारे वीडियोस देखो, बिल्कुल सिलेक्शन होगा। हम यहाँ पे फॉर्म भराने से लेकर तुम्हारे एडमिशन तक तुम्हारे साथ है। अगर आप गार्जियन हो या अगर आप स्टूडेंट हो, आपके मन में AMU, Jamia, BHU, CHS, 11th या डिप्लोमा को लेकर कोई भी डाउट है, आप हमसे पूछो, हम बताएंगे। देखिए करियर गाइडेंस बहुत जरूरी है। मेरे टाइम में मुझे गाइड करने वाला कोई नहीं था, बट मैं नहीं चाहता हूं कि तुम्हें गाइड करने वाला कोई ना हो। मैं चाहता हूं कि हर एक बच्चा कहे कि हाँ मेरे टाइम में संदीप भैया ने मुझे गाइड किया था। ये बहुत जरूरी चीज है, क्योंकि career option बहुत है, बस हमें पता नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे पेरेंट्स उतने वेल एजुकेटेड नहीं है, लेकिन जो हायर क्लास फैमिली है दे नो एवरीथिंग, उनके पेरेंट्स ऑलरेडी इन सारी चीजों को कर चुके हैं। और एक बार तुम, एक बार तुम ऐसे काम कर लिए कि एक बार तुम लोअर मिडिल क्लास फैमिली से उठ के अपर मिडिल क्लास फैमिली या हायर क्लास फैमिली में चले गए, तो ना तो तुम्हारे बच्चों को ऐसे प्रॉब्लम होगी मेरी वीडियो देखने की जरूरत पड़ेगी, और ना ही उनके बच्चों को मेरी वीडियो देखने की जरूरत पड़ेगी। तो मैं तुम्हें यही कह रहा हूं, आज जि-, जिस भी तुम जगह में हो, जिस भी गांव के जिस कोने में भी हो, वहां से उठो, अपनी Preparation स्टार्ट करो। मैं ऐप की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तुम्हारे मन में कोई डाउट हो स्क्रीन पे मेरा नंबर चल ही रहा होगा, व्हाट्सअप कर लेना। Definitely I would like to help you, सच बता रहा हूं, वरना तो जो चल रहा है वो चल ही रहा है, ठीक है। अब इससे आगे मैं कुछ नहीं कहूंगा, बट चलो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग प्लीज़ इसे लाइक करके शेयर करना, जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हो शेयर करना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है करियर के हिसाब से, Class 10th के बच्चों के करियर के हिसाब से। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।